हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है Physio पाठशाला में। तो आज हम डिस्कस करने वाले हैं एक न्यू टॉपिक, जो बेसिकली हमारा टॉपिक क्या है, stieda process. ओके, तो हम चेक करेंगे stieda process क्या चीज़ है, कहाँ पर लोकेट करती है, है ना। चलो आइए डिस्कस करते हैं। बेसिकली जो प्रोसेस होता है ये क्या होता है हमारा, मतलब बेसिक कोई बोनी एरिया है, मतलब कोई बोन्स है, हड्डी है, है ना, वहां पे क्या है, कोई पार्ट उस सरफेस से थोड़ा उभरा हुआ है, है ना, प्रोमिनेंट है, that is called, मतलब उसका क्या एक प्रोसेस है, ठीक है। तो stieda process क्या है, एक बोनी पार्ट है किसी बोन्स का जो उभरा हुआ एरिया है, उसको हम क्या बोल रहे हैं, stieda process. Clear, normal. अब stieda process होता कहाँ पे है, ये बेसिकली हमारे होता है टैलस, है ना। टार्सल्स बोन होता है हमारे फुट में, तो उस टार्सल्स बोन का एक पार्ट होता है टैलस, तो उसमें कहाँ पे है प्रोसेस, stieda process है। अब ये stieda process मतलब क्या है, is a elongated tubercle of talus bone, और कहां पे है, पोस्टीरियर साइड, किसके, टैलस के, है ना। एक एलोंगेटेड ट्यूबरकल प्रोसेस है या प्रोमिनेंट पार्ट है किसका, talus bone का, जिस और पोस्टीरियर साइड से, पोस्टीरियरली मतलब टैलस के पार्ट का, उसको हम क्या बोल रहे हैं, stieda process. अब इसकी कहानी समझते हैं। पहले talus bone देख लेते हैं थोड़ा कहाँ पे होती है, ऐसे रफ डायग्राम के थ्रू समझेंगे, ऐसे आगे को। बेसिकली हमारे फुट कॉम्प्लेक्स है, पूरा डायग्राम नहीं समझते हैं। ये हमारा एंकल वाला पार्ट है, ये नीचे कैल्केनियम है, है ना, जिसको हील बोन भी बोलते हैं, ये इसके ऊपर है टैलस, थोड़ा सा पीछे और होगा ऐसा करके। This is जो ये पार्ट दिख रहा है आपको, ये ऊपर वाला, ये बोन, ये हमारी क्या है, talus bone, है ना। ये हम आगे से देख रहे हैं एंटीरियर साइड से, ये वाला पार्ट, ये हमारा क्या है, पोस्टीरियर साइड से। तो इस पोस्टीरियर साइड में कहीं पर ये एक प्रोसेस है बोनी पार्ट का, उसको हम क्या बोल रहे हैं, stieda process. अब प्रोसेस कैसे होता है, मान के चलो ये तुम्हारी बोन है कोई, अगर इसमें ये प्लेन सरफेस है ऐसे सर्कल में, अगर इस एरिया पर ऐसे उभरा हुआ पार्ट आ गया, this is, ये वाला एरिया क्या हो गया, प्रोसेस, बोनी प्रोसेस, है ना। तो सेम यहाँ पे एक पोस्टीरियरली हमारा कोई प्रोसेस इलोंगेटेड ट्यूबरकल होता है टैलस पे पोस्टीरियरली साइड को, उसको हम बोल रहे हैं stieda process. बट ये आती कहाँ से है, जब हमारा टैलस का सेकेंडरी या सेकेंड डिग्री ऑसिफिकेशन होता है, ये इंपॉर्टेंट है क्योंकि ये stieda process इसलिए इंपॉर्टेंट है, एंकल इम्पिंजमेंट सिंड्रोम होता है एक, है ना, वो हम बाद में डिस्कस करेंगे। तो उसमें क्या होता है, हमारा एंकल के जो पोस्टीरियर साइड में सॉफ्ट टिश्यू है या हमारा वहाँ पे फेशिया है या कनेक्टिव टिश्यू है, जो भी है, उसमें इंजरी हो जाती है। तो stieda process उसका एक पार्ट है जो उसको मतलब इंजरी को क्रिएट कर सकता है। ओके, बट पहले नॉर्मल देखते हैं stieda process होती क्या है। हमने चेक कर लिया कि एक एलोंगेटेड ट्यूबरकल पार्ट है टेलस के पीछे से, पोस्टीरियर साइड से, उसको हम क्या बोल रहे हैं, stieda process. बट ये आता कहाँ से है, जब हमारे टेलस का, talus bone का सेकेंडरी, सेकंड डिग्री ऑसिफिकेशन होता है, बेसिकली एट टू इलेवन या सेवन टू टेन वाली एज में, ऑसिफिकेशन मतलब बॉम्ब सॉरी बोन फॉर्मेशन है ना, बोन का बनना, हड्डी का बनना। तो वहाँ पे क्या होगा, जब ऑसिफिकेशन होगा सेकंड डिग्री का, लाइक एट टू टेन ईयर ओल्ड मतलब एज में, ठीक है, तो उसके बाद यहाँ पर जब फॉर्मेशन होता है तो जितने भी प्रोसेस या मतलब जब उसका हड्डी बनती है तो उसके बाद वो फ्यूज हो जाती है बोन के अंदर में ही, within bone of talus, ठीक है। तो जो ये सेकेंडरी ऑसिफिकेशन होता है तो इसमें जितने भी इलोंगेशन होते हैं वो फ्यूज हो जाते हैं बोन के अंदर में ही, किसमें, टेलस में। ओके, बट अगर जब ये प्रोसेस बनता है, ऑसिफिकेशन होता है, कुछ प्रोसेस फ्यूज नहीं होती है ना, तो फ्यूज नहीं होगी तो प्रोसेस क्या होगी, वैसे ही वैसा रह जाएगी। मतलब जैसे यहाँ पे देखो, ये टेलस मान के चलो है, सेकेंडरी ऑसिफिकेशन हुआ, इसमें ऐसे ऐसे कुछ प्रोसेस बन गए। अब क्या हुआ, जब एक साल के बाद आफ्टर वन ईयर ये ऑसिफिकेशन हो जाएगा तो ये टेलस में ये प्रोसेस इसी में फ्यूज हो जाएँगे, है ना, इसी में अंदर फ्यूज हो जाएँगे। बट अगर ये कोई मान के चलो ये प्रोसेस रह गया, ये पीछे वाला पार्ट, तो ये ऐसे हो जाएगा, है ना। ये अगर मान के चलो फ्यूज नहीं हुआ तो ये ऐसे ही रह जाएगा। तो इसी को हम क्या बोल रहे हैं, stieda process. Clear, posterior side में यहाँ पे ये नॉर्मल टेलस है, अगर यहाँ पे stieda process प्रेजेंट होगा, फ्यूज नहीं हुआ मान के चलो किसी में, तो वहाँ पे क्या हो गया, ऐसे एक पार्ट, छोटा सा टुकड़ा, ठीक है, ऐसे पोस्टीरियरली ऐसे रह जाएगा। That is called stieda process. Clear. Stieda process क्या है, एक इलोंगेटेड ट्यूबरकल है, प्रोसेस है किसका, टेलस का, पोस्टीरियर साइड से। ये आता कहाँ से, जब हमारा सेकेंडरी ऑसिफिकेशन होता है टेलस का, तो वहाँ पे जो प्रोसेस या प्रोमिनेंट पार्ट बनते हैं वो फ्यूज हो जाते हैं with in one year talus में ही। अगर कोई पार्ट पोस्टीरियर साइड से नहीं होता इसमें फ्यूज, तो प्रोसेस ऐसे ही रह जाएगा और उसको हम क्या बोल रहे हैं, stieda process. क्लियर।
अब ये कैसे होता है, यहाँ से बहुत सारे यहाँ पे क्या होते हैं, लिगामेंट अटैच होते हैं, बहुत सारे soft tissue, fascia, connective tissue, synovial fluid इस वाले एरिया पे ऐसे आता है। तो अगर कभी यहाँ पे इंजरी होती है, इसका फ्रैक्चर हो जाता है या ये बार बार इसको इम्पिंज करता है, तो यहाँ पे एक एंकल इम्पिंजमेंट सिंड्रोम क्रिएट होता है जो कि बहुत पेनफुल होता है हमारे एंकल के पोस्टीरियर साइड से। तो उसको डायग्नोसिस करने में ये हेल्प करता है stieda process कहाँ पे है, ठीक है, प्रेजेंट है या नहीं है, इसका फ्रैक्चर हो रखा है। तो इसलिए हमने आज नॉर्मल चेक करा या नॉर्मल देखा इस टॉपिक को कि stieda process क्या होती है, कहाँ पे प्रेजेंट होती है। क्लियर, कहाँ पे होती है, टैलस में। क्यों होती है, ऑसिफिकेशन में फ्यूज नहीं हो पाता तो वो पार्ट ऐसे का ऐसा ही रह जाता है। ओके, आई होप कि आपको ये समझ में आया होगा। Thank you.